अद्विक को ब्लड कैंसर है। उसके माँ बाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं और अद्विक की उम्मीद बने।
इंसानियत से बढ़कर दुनिया में कुछ और बड़ा नहीं होता, यह बात साबित कर दी है chandauli के डीएम संजीव सिंह ने। दरअसल डीएम साहब अपने कार्यालय से निकलकर एन आई सी कार्यालय की तरफ जा रहे थे। उसी दौरान उन्होंने सड़क किनारे एक बुजुर्ग को पड़ा देखा। यह देख उन्होंने अपनी गाड़ी रुकवा दी और गाड़ी से उतरकर बुजुर्ग के पास पहुंच गए। बुजुर्ग के शरीर पर चोट के निशान थे और वो बुजुर्ग बेहोशी की स्थिति में सड़क किनारे पड़ा हुआ था। इसके बाद डीएम ने तत्काल एम्बुलेंस बुलवाई और बुजुर्ग व्यक्ति को इलाज के लिए जिला अस्पताल भिजवा दिया।
ये कौन है? लड़के हैं आपके? घर से निकले थे? अच्छा, अब ठीक है? अस्पताल अच्छा महसूस कर रहे हो?
बुजुर्ग की पहचान द्वारिका बिंद के नाम से हुई है और वो chandauli के घोसवा गांव के रहने वाले हैं। वो भूलने की बीमारी के चलते तीस मई को घर से लापता हो गए थे और दो जून को लावारिस हालत में सड़क किनारे पड़े हुए मिले थे। द्वारिका बिंद के बेटे ने बताया कि पिछले कुछ दिनों से हम लोग इनकी तलाश में लगे हुए थे। हमने इन्हें हर जगह खोजा, थाने में इनकी गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज कराई। आखिरकार हमें पता चला कि ये अस्पताल में भर्ती हैं।
और ये तीस तारीख को गुम हो गए थे और उसी दिन से हम लोग इनको तलाश रहे हैं, इधर उधर खोजे और थाना कंदवा में इनका रिपोर्ट भी दर्ज कराए।
हम्म। हम्म।
उसके बाद ढूंढ ही रहे थे इधर उधर, तो कल हमें आज सूचना मिली कि ये अस्पताल में भर्ती हैं और डीएम साहब ने इनको ले आकर के इनका उपचार कराए कराए और हम यहाँ हमें सूचना मिली तो हम लोग आए।
हम्म। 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 हम्म।
तो
अब कैसे हैं बाबा?
इस समय बहुत अच्छे हैं, पहले की अपेक्षा बहुत ठीक है।
डीएम साहब यहीं नहीं रुके, अस्पताल में भर्ती कराने के बावजूद वह अगले दिन अस्पताल पहुंचे और उस बुजुर्ग का हालचाल जाना। इस मामले में जब हमने डीएम संजीव सिंह से बात की तो सुनिए उन्होंने क्या कहा।
थाना कंदवा के घुसवा के रहने वाले हैं। उनका कल अचेत अवस्था में पाया गया था। तत्काल जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया और मेडिकल टीम के द्वारा उनका ट्रीटमेंट किया गया है, सी टी स्कैन कराया गया है और उसमें ये पाया गया है कि एक तो चूंकि उम्र बहत्तर वर्ष है इसलिए डिमेंशिया से भी पीड़ित है। इसके अतिरिक्त इनको ब्रेन हेमरेज भी हुआ था उस समय पर जब ये अचेत हुए थे सड़क पर उसकी स्थिति में। घर परिवार वालों के द्वारा तीस तारीख जब घर से निकले थे उस समय ये चूँकि गायब हो गए थे भूलने की बीमारी की वजह से, और उन लोगों ने पर्चे भी छपवाए थे, थाना कंदवा में रिपोर्ट भी किया था। अब इनका जिला अस्पताल संयुक्त जिला अस्पताल Chandauli में समुचित इलाज किया जा रहा है और अभी स्थिति अच्छी है और होश भी आ गया है। कुछ कुछ पहचान भी रहे हैं परिवार वालों को और लोगों को। और ये भी डॉक्टरों की टीम लगाई है, आर्थो है, सर्जन है, न्यूरो है, उन उन सभी के द्वारा सुपरवाइज किया जा रहा है और उम्मीद है कि अभी ये सकुशल अपनी जो बीमारी है उससे लड़ेंगे और स्वस्थ होंगे। मैं इनके उज्जवल एवं स्वस्थ भविष्य की कामना करता हूँ।
डीएम साहब ने तो अपना काम कर दिया, अब आपकी बारी है, आप क्या करते हैं। बाकी यूपी की तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए UP Tak. आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।